हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से Indian custom info YouTube channel पे स्वागत है। दोस्तों, मैं जानता हूं कि ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुकी है। एक्चुअली दोस्तों, तीन हफ्ते पहले ही मैंने ये कमिंग सून वाला वीडियो डाला था, जिसके अंदर मैंने बताया था कि विद इन वन वीक मैं इस कोर्स को लॉन्च करने वाला हूं, लेकिन मुझे कुछ दिक्कतें आई। दोस्तों, सबसे पहले मैंने इस कोर्स को उडेमी में अपलोड करा था, लेकिन जैसे ही मैंने इस कोर्स को उडेमी में अपलोड करा, उसके बाद जब मैंने प्राइस रेंज वगैरह डाला और उसके बाद मैंने प्रोमो कोड अप्लाई करा ताकि मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं उन लोगों को ये कोर्स सस्ते में मिले, ताकि मैं उनको एक प्रोमो कोड दूँ। इस प्रोमो कोड की मदद से वो लोग इस कोर्स को जो है एक कम प्राइस रेंज में खरीद सके। तो इसीलिए मैंने वहाँ पे प्रोमो कोड वगैरह डाला था। लेकिन वहाँ पे दिक्कत ये आ रही थी कि जो प्रोमो कोड मैं आप लोगों को वहाँ पे डाल के दे रहा हूँ, वो प्रोमो कोड जो है within a one month expire हो जाता, मतलब एक महीने तक ही उस प्रोमो कोड की वैलिडिटी रहती है। उसके बाद क्या है, मुझे दोबारा प्रोमो कोड क्रिएट करना पड़ेगा, फिर आप लोगों के साथ फिर शेयर करना पड़ेगा। मतलब जो भी मैं इस वीडियो के अंदर आपको प्रोमो कोड देता वो सिर्फ एक महीने के लिए ही वैलिड रहता, तो उसके बाद वो कोर्स ऑटोमेटिकली फिर हाई प्राइस पे चला जाता। तो मैं नहीं चाहता था कि मेरे सब्सक्राइबर जब भी इस वीडियो को देखे तो उनको इस कोर्स का बेनिफिट मिले, जो भी इस वीडियो के थ्रू उस कोर्स तक पहुंच रहा है उनको ये कोर्स सस्ते में ही मिले। मतलब दोस्तों, मैंने कम्युनिटी टैब के अंदर एक पोल डाला था जिसके अंदर मैंने पूछा था कि इस कोर्स का प्राइस रेंज क्या होना चाहिए। तो दोस्तों 79% लोगों ने इस कोर्स को 3000 के नीचे, बिलो 3000 के नीचे रखने के लिए सजेस्ट किया था और 18% लोगों ने इसको 4999 में भी सजेस्ट करा था। तो दोस्तों, इसी वजह से मैंने इस कोर्स का प्राइस रेंज 4999 रखा। लेकिन दोस्तों, आप लोगों के लिए जो सब्सक्राइबर्स है, आप लोगों के लिए मैं एक प्रोमो कोड दूंगा, आप वीडियो को देखते रहिए, इसके बीच में आपको प्रोमो कोड दूंगा। इस प्रोमो कोड को अप्लाई करके आपको ये कोर्स सिर्फ 2999 में मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, 2999 में ये कोर्स आप लोगों को मिलेगा। और इस कोर्स की सबसे बड़ी खासियत ये है दोस्तों कि इसके अंदर आप इंपोर्ट डॉक्यूमेंटेशन को बेसिक से लेके शुरू कर सकते हैं और पूरा का पूरा कस्टम क्लियरेंस प्रोसेस मैंने इस कोर्स के अंदर एक्सप्लेन किया है, और वो भी दोस्तों हिंदी में बता रखा है, जिससे कि आप लोगों को किसी भी तरह का लैंग्वेज इशू ना आए। पीछे मैंने एक वीडियो बनाया था free import export course by DGFT का, जिसके अंदर दोस्तों बहुत सारे लोगों को ये दिक्कत आई कि वो कोर्स इंग्लिश में है और बहुत सारे लोग उसको समझ नहीं पा रहे थे। तो मैंने सोचा कि इस कोर्स को मैं जो है हिंदी में रखूं, जिससे कि हर किसी को समझ में आए। जो भी बंदा इस वीडियो को देख रहे हैं, हमारे मोस्टली जो सब्सक्राइबर्स है वो हिंदी को ही जानते हैं, इसलिए मैंने इस कोर्स को जो है हिंदी में ही रिकॉर्ड करा है। दोस्तों, इस कोर्स के अंदर आपको जो है सब कुछ सीखने को मिलेगा, मतलब कि जो भी इंपोर्ट डॉक्यूमेंटेशन है उसका पूरा का पूरा प्रोसेस, मतलब इंपोर्ट डॉक्यूमेंटेशन से लेके एचएस कोड कैसे ढूंढा जाता है और नोटिफिकेशन बेनिफिट कैसे ढूंढते हैं, चेकलिस्ट प्रिपरेशन कैसे करते हैं, बिल ऑफ एंट्री फाइलिंग कैसे करते हैं और पूरा कस्टम क्लियरेंस प्रोसेस इसके अंदर एक्सप्लेन किया गया है। दोस्तों, इस कोर्स को मेरा बनाने का मकसद ये था कि जो भी लोग जॉबलेस है अभी या फिर जो आगे जाके जॉब पे जाएंगे, मतलब जो लोग इस इंडस्ट्री में इंटरेस्ट रखते हैं, जो चाहते हैं कि मैं इस इंडस्ट्री में काम करूं या इस इंडस्ट्री में आगे बढ़ूं, तो उन लोगों के लिए इस कोर्स को मैंने स्पेशली डिज़ाइन करा है, क्योंकि इस कोर्स के अंदर पूरा का पूरा बेसिक लेवल से लेके एडवांस लेवल तक लेके गया है उनको। एवरी पॉइंट मैंने एक्सप्लेन करा है, जिससे कि अगर वो कहीं जॉब पे भी जाते हैं इस इंडस्ट्री में तो उनको किसी भी तरह का दिक्कत ना आए। और इसके अंदर सबसे बड़ी बोनस मैंने आप लोगों के लिए ये रखा है कि इसके अंदर आप लोगों को एक तो एक व्हाट्सएप ग्रुप मिलेगा, मतलब जिसके अंदर मैं आप लोगों को ऐड करूंगा और वहाँ पे हमारी कन्वर्सेशन चलती रहेगी, और जो भी आपका import custom clearance related notifications नए आएंगे वो सब वहाँ पे आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। और साथ ही में दोस्तों, जो भी बंदा इस कोर्स को परचेस करके उनको अगर कहीं पे भी जॉब लग जाती है और उसके बाद अगर वो चाहते हैं कि मुझसे कांटेक्ट करना कि क्या वहाँ पे उनको दिक्कत आ रही है, तो 45 डेज़ के लिए मेरी तरफ से उन लोगों को मेरा पर्सनल सर्विस मिलेगा, मतलब ऑन कॉल वो मेरे से बात कर सकते हैं और जो है वो पूछ सकते हैं कोई भी उनका डाउट कि क्या है, कैसे है, क्या क्लासिफिकेशन करना है, क्योंकि प्रैक्टिकली वहाँ पे हो सकता है उनको किसी भी तरह का दिक्कत आए, तो उस चीज़ के लिए मैं हमेशा से अवेलेबल रहूँगा उन लोगों के लिए। व्हाट्सएप पे तो आप लाइफ टाइम रहोगे ही रहोगे, और साथ ही में जो बंदा नया ज्वाइन कर रहा है उन लोगों को मैं 45 डेज़ का, क्योंकि मैं समझता हूँ कि 45 डेज़ के अंदर उनका मोस्टली सारे चीज़ें जो भी जितने भी इश्यूज़ है जो उनको स्टार्टिंग में आती है वो सब क्लियर हो जाएगी, और बाकी जो भी डाउट होता है वो मेरे से व्हाट्सएप में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों देखते हैं कि इस कोर्स को आपको कैसे ज्वाइन करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सीधा इस कोर्स का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं। जैसे ही आप इस पेज पे आओ तो आपको यहाँ पे ऐड टू कार्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड टू कार्ट पे क्लिक करोगे आप यहाँ पे आपसे लॉगिन पूछा जाएगा। तो अगर आपके पास जैसे नए हो तो आपके पास लॉगिन नहीं हो तो आप सिंपली क्रिएट न्यू अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पेज पे आ जाओगे। तो जैसे आप स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पेज पे आ जाओ तो यहाँ पे आपको अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और एक यूज़र नेम और अपना ईमेल आईडी डालना है और अपना पासवर्ड क्रिएट करके खुद को रजिस्टर कर लेना है। मैं एक बार दिखाता हूँ कि आपको कैसे करना है। जैसे ही फर्स्ट नेम में हमने Indian Customs Info डाल दिया और यहाँ पे एक काम करते हैं, इंडियन कस्टम्स यहाँ डालते हैं और लास्ट नेम में हम इन्फो डाल देते हैं। उसके बाद यूज़र नेम में हम Indian Customs Info ही रहने देंगे और उसके बाद ईमेल आईडी में हम अपना ईमेल आईडी डालेंगे और उसके बाद हम एक रैंडम पासवर्ड क्रिएट करते हैं और हम उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर के ऊपर क्लिक करेंगे। दोस्तों जैसे आप रजिस्टर के ऊपर क्लिक करोगे आपका जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा और वापस आप इस पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। यहाँ पे आपको सिंपली दोबारा से ऐड टू कार्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप ऐड टू कार्ट के ऊपर क्लिक करोगे, आप इस कार्ट पेज में आ जाओगे। यहाँ पे आप देख सकते हो इस कोर्स का प्राइस फोर ट्रिपल नाइन है, लेकिन आप लोगों को ये कोर्स सिर्फ टू ट्रिपल नाइन में मिलने वाली है। तो जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे अभी एक प्रोमो कोड देख सकते हो, इस Coupon Code को आपको यहाँ पे अप्लाई करना है सीधा। जैसे ही आप इस Coupon Code को यहाँ पे अप्लाई करोगे तो आपका जो इस कोर्स का प्राइस है वो सीधा सीधा फोर ट्रिपल नाइन से टू ट्रिपल नाइन में आ जाएगा। जैसे ये टू ट्रिपल नाइन में यहाँ पे आपको दिखे, आपको प्रोसीड टू चेकआउट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप चेकआउट के लिए जाओगे, यहाँ पे कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन आपसे भरने के लिए मांगा जाएगा, जैसे कि आपका फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और ये कंपनी नेम सब ऑप्शनल है। बाकी जो भी यहाँ पे मैंडेटरी डिटेल्स है जैसे सिटी, टाउन, ये सब भर के, पिन कोड, कॉन्टैक्ट नंबर, ये सब भर के आपको simply I have read and agree to website terms and condition के ऊपर क्लिक करना है। प्रोसीड टू कैश फ्री के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करोगे, आप सीधा पेमेंट गेटवे के अंदर रिडायरेक्ट हो जाओगे। यहाँ पे आप अपने डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हो सिंपली, और आप यहाँ पे आपका यूपीआई का इस्तेमाल भी कर सकते हो पेमेंट करने के लिए। जैसे कि यहाँ पे आप यूपीआई कोड डाल के पेमेंट कर सकते हो, आप अपना नेट बैंकिंग का भी इस्तेमाल कर सकते हो इसके अंदर पेमेंट करने के लिए। और यहाँ पे दोस्तों यूपीआई के अंदर ही आप, आ, पे, जैसे कि आपका स्कैन एंड पे का ऑप्शन होता है, इसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे आप इसको क्लिक करोगे, आपका स्कैन एंड पे का ऑप्शन एनेबल हो जाएगा। यहाँ पे आपको सिंपली, अ, क्यूआर कोड को अपने मोबाइल से स्कैन करना है और उसके बाद जो है आपका पेमेंट जो भी गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, जो भी आप भीम ऐप जो भी इस्तेमाल करते हो उसके अन-, मदद से आपको पेमेंट कर देनी है। जैसे ही दोस्तों आप किसी भी पेमेंट मेथड का इस्तेमाल करके पेमेंट कर दोगे, आपको सिंपली वापस जो है यहाँ पे डैशबोर्ड के ऊपर आना है। जैसे आप डैशबोर्ड के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे आपका लॉगिन विंडो मिलेगा। आपको आगे भी जब भी आपको इस कोर्स का एक्सेस करना होगा, यहाँ पे आपको आपके अपना डैशबोर्ड के अंदर आना है। डैशबोर्ड के अंदर आप जैसे ही यहाँ पे लॉग आ जाओगे तो यहाँ पे हो सकता है जैसे आप, अ, दोबारा आ रहे हैं तो यहाँ से लॉगिन आईडी मांगा जाएगा। तो जो भी ईमेल आईडी और पासवर्ड यूज़ करके आपने अकाउंट बनाया था, उसी ईमेल आईडी और पासवर्ड का इस्तेमाल करके आप इसका एक्सेस कर सकते हैं। डैशबोर्ड में आप देख सकते हैं कि आप एक कोर्स के लिए एनरोल कर चुके हो। जैसे ही आप एनरोल्ड कोर्सेज के अंदर जाओगे यहाँ पे तो आप देख सकोगे कि यहाँ पे आपको जो है हमारा कोर्स नजर आएगा। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और जैसे ही आप क्लिक करोगे ये वापस इस पेज पे लेके आएगा और यहाँ से आपको स्टार्ट कोर्स के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आप एक एक करके अपने लेसन्स को देख सकते हैं और अपना कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। दोस्तों कोर्स कंप्लीट करने के बाद आपके जो भी ओपिनियंस होंगे वो मेरे साथ शेयर ज़रूर करें ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को ये कोर्स कितना अच्छा लगा है। और साथ ही में दोस्तों कि अगर हमें ज़रूरत पड़ा इन फ्यूचर किसी भी तरह का कस्टम में अपडेट्स आते हैं तो वो सारे ही अपडेट्स इसके अंदर ऐड होते रहेंगे। उसके लिए किसी भी तरह का एडिशनल चार्जेस आपको नहीं देना पड़ेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक उम्मीद करता हूँ कि आप इस कोर्स को कंप्लीट कर चुके होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।